Hello everyone, Extra grades में आपका स्वागत है। आज हम पढ़ेंगे पाठ वह जन्मभूमि मेरी है, जिसे लिखा है सोहनलाल द्विवेदी जी ने। पाठ शुरू करने से पहले मैं आपसे पूछना चाहूँगी कि क्या आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब किया है? अगर आपने अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया कर लें, लाइक बटन दबाएं और मेरे लेटेस्ट वीडियो के लिए बेल आइकन दबाना ना भूलें। तो चलिए हम पाठ शुरू करते हैं। आज हम पाठ पढ़ेंगे वह जन्म भूमि मेरी, जिसे लिखा है कवि सोहनलाल द्विवेदी जी ने। सबसे पहले हम आपको कवि का परिचय देते हैं। श्री सोहनलाल द्विवेदी का जन्म सन 1905 के उत्तर प्रदेश के फतेहपुर जिले के एक गांव में एक संपन्न परिवार में हुआ। 1938 से 1942 तक ये दैनिक राष्ट्र पत्र अधिकार का लखनऊ से संपादन करते रहे। भैरवी, सेवाग्राम, जय भारत जय आदि में इनकी कविताएं संकलित हैं। कुणाल ऐतिहासिक आधार पर लिखा गया एक प्रबंध का काव्य है। वासवदत्ता और विषपान भी इनके प्रसिद्ध आख्यान काव्य हैं। द्विवेदी जी ने बालो बालोपयोगी कविताएं भी लिखी है। दूध बताशा, बाल भारती, बांसुरी और झरना, बच्चों के बापू, शिशु भारती, हंसो हंसाओ, चाचा नेहरू इनके बालों बाल उपयोगी काव्य रचनाएं हैं। द्विवेदी जी के काव्य में गांधीवाद, राष्ट्रीय जागरण, स्वदेश अभिमान, भारत की गरिमा पूर्ण संस्कृति, ग्राम सुधार, हरिजन उद्धार और समाज सुधार का स्वर मुखरित हुआ है। द्विवेदी जी की भाषा सरल तथा ओजपूर्ण है। सन 1988 में इनका निधन हो गया। आइए अब हम चलते हैं कविता की ओर और समझते हैं लाइन बाय लाइन एक्सप्लेनेशन। मेरा पहला पंक्ति है प्रसंग। प्रस्तुत कविता पंक्तियाँ हमारी पाठ्य पुस्तक साहित्य सागर के पद्य खंड से संकलित कविता वह जन्मभूमि से अवतरित है, जिसकी रचयिता सुप्रसिद्ध कवि श्री सोहनलाल द्विवेदी जी हैं। इन पंक्तियों में कवि ने भारत का प्राकृतिक सौंदर्य और समृद्धि का वर्णन किया है।
वह जन्म भूमि मेरी, वह मातृभूमि मेरी, ऊंचा खड़ा हिमालय आकाश चूमता है, नीचे चरण तले झुक नित्य सिंधु झूमता है। प्रस्तुत पंक्तियाँ में कवि ने अपनी मातृभूमि की प्रशंसा करते हुए अपने देश की महानता का गुणगान किया है। उत्तर दिशा मतलब नॉर्थ में हिमालय पर्वत स्थित स्थित है, जिसकी ऊंचाई चोटियों आकाश का स्पर्श करती दिखाई देती है, जिससे ऐसा प्रतीत होता है कि वह आकाश को चूम रही है। इस देश के दक्षिण दिशा में मतलब साउथ में स्थित हिंद महासागर भारत माँ के चरणों को स्पष्ट करते करके मानो अपने सौभाग्य को इतराता हुआ, झूमता हुआ लहराता है। गंगा यमुना त्रिवेणी नदियाँ लहर रही है, जगमग छटा निराली पगपग ठहर रही है। वह पूर्ण भूमि मेरी, वह स्वर्ण भूमि मेरी। इस देश में गंगा, यमुना और सरस्वती जैसी पवित्र नदी का अनोखा संगम है, जिसका अद्भुत सौंदर्य चारों ओर छाया दिखाई देता है। नदियों के पवित्र जल से संचित भारत की धरती हरी भरी और सुंदर दिखाई देती है। इन नदियों के जल से किसान अपने खेतों का, खेतों को सींचता है और इसीलिए भारत की धरती बहुत उपजाऊ है। भारत भांति भांति के खनिज पदार्थों, औषधि, वनस्पतियों से संपन्न है, इसीलिए इसे स्वर्ण भूमि भी कहते हैं। कवि फिर से इतराते हुए कहते हैं कि ऐसा महान देश मेरा जन्मभूमि है। अब इस पंक्ति का संपूर्ण व्याख्या समझते हैं। वह जन्मभूमि मेरी कविता के रचयिता श्री सोहनलाल द्विवेदी जी हैं। प्रस्तुत कविता में कवि भारत की प्राकृतिक सौंदर्य एवं उसकी महानता का उल्लेख कर रहा है। भारत के उत्तर में स्थित हिमालय की ऊंचाई को देखकर ऐसा प्रतीत होता है कि मानव मानो वह आकाश को छू रहा हो। हमारे देश के दक्षिण में स्थित हिंद महासागर को देखकर ऐसा लगता है मानो वह भारत के पैरों के नीचे निरंतर झूमता रहता है। हमारे देश में गंगा, यमुना और सरस्वती जैसे पवित्र नदियाँ प्रभावित होती रहती हैं, जिससे निरंतर लहरें उठती रहती हैं।
इन नदियों का सौंदर्य भी देखने योग्य है। भारत की इन्हीं विशेषताओं के कारण भारत पुण्य भूमि कहलाता है। भारत भूमि के मिट्टी अत्यंत उर्वरा है। यहाँ फ़सलें खूब होती हैं, अर्थात यहाँ की धरती सोना उगलती है, जिसके कारण इसे स्वर्ण भूमि कहा जाता है। भारत भूमि में हमने जन्म लिया है, इसीलिए यह हमारी जन्मभूमि है और यह माता के समान हमारा पालन पोषण करती है। यह हमारी मातृभूमि है। उत्तर प्रदेश के इलाहाबाद नामक स्थान में गंगा, यमुना और सरस्वती इन तीन नदियों का संगम होता है, इसीलिए इस स्थान को त्रिवेणी कहा गया है, कहा जाता है। यद्यपि आजकल सरस्वती नदी लुप्त हो चुकी है, तथापि आज भी इस स्थान का नाम त्रिवेणी रूप से विख्यात है। अब चलते हैं हम दूसरी पंक्ति की ओर। वह जन्मभूमि मेरी, वह मातृभूमि मेरी, झरने अनेक झरते जिसकी पहाड़ियों पहाड़ियों में, चिड़िया चहक रही है हो मस्त झाड़ियों में। कवि अपने जन्मभूमि एवं मातृभूमि की प्रशंसा करते हुए कह रहे हैं कि मेरे देश के पहाड़ों के बीच अनेक झरने बहते हैं और यहाँ की हरी भरी झाड़ियाँ में चिड़िया मस्त होकर चहक रही है। चारों तरफ़ हरियाली एवं मस्ती का समा है। अमराइयों धनी है, अमराइयाँ मतलब आम के बाग, कोयल पुकारती है। बहती मलय पवन में पवन है, तन मन संवारती है। वह धर्म भूमि है, वह मेरी मातृभूमि है। कवि कहते हैं कि आम के घने बगीचों में वसंत ऋतु के आगमन पर कोयल की मीठी कूक सुनाई देती है। भारत के दक्षिण में स्थित हिमालय पर्वत से बहने वाली शीतल और सुगंधित हवा प्राणियों को तन मन से स्फूर्ति व ताजगी से भर देती है। वह अनेक धर्मों की स्थापना हुई जिससे मनुष्य को एक नई जीवन दृष्टि मिल, मिली। यह देश कर्म प्रधान देश है, जो मुझे सदैव कर्म और धर्म के मार्ग पर चलने की प्रेरणा देती है।
अब हम सुनते हैं इसका संपूर्ण व्याख्या। भारत भूमि की प्राकृतिक विशेषताओं की ओर संकेत करता हुआ कवि कहते हैं कि भारतवर्ष की पहाड़ियों से अनेक झरने निकलते हैं। यहाँ की झाड़ियों में चिड़ियों की चहचहाहट सुनाई देती है। जहाँ जगह जगह आम के पेड़ हैं, जिसमें वसंत ऋतु में जब आम का बोर आता है तो कोयल की कूक सुनाई पड़ती है मतलब कोयल मीठी बोली बोलने लगती है। मलयाचल पर्वत से आती हुई हवा शीतल, मंद और सुगंधित है। वह सभी को प्रसन्नता से भर देती है। भाव यह है कि दक्षिण भारत के पर्वतों से आने वाली वायु सभी को उल्लसित कर देती है। भारत भूमि में धर्म को का बोलबाला है, अर्थात यहाँ के निवासी धर्म से आस्था रखते हैं, इसीलिए इस भूमि को धर्म भूमि कहा जाता है। यह धर्म धरती कर्म भूमि भी है, क्योंकि यह कर्म करने की प्रेरणा देती है। यह हमारी जन्मभूमि और मातृभूमि है। भारत भूमि के धर्म का महत्वपूर्ण स्थान है, क्योंकि यह भूमि यहाँ के निवासियों को धर्मनिष्ठ रहने और धर्म के मार्ग पर चलने की प्रेरणा देती है। यह भूमि कर्म प्रधान है, क्योंकि यह सभी को निरंतर कर्म करने और अपने कर्तव्यों को कर्तव्यों का वहन करने की प्रेरणा देती है। अब हम चलते हैं तीसरी पंक्ति की ओर। वह जन्मभूमि मेरी, वह मातृभूमि मेरी, जन्म जहाँ थे रघुपति, जन्मो जहाँ थे सीता। श्री कृष्ण ने सुनाई वंशी पुनित गीता। कवि अपनी मातृभूमि का जन्म लेने वाले वीर महापुरुषों का वर्णन करते हुए कहते हैं कि इस देश में रघुकुल में श्री राम का जन्म हुआ, जो मर्यादा पुरुषोत्तम थे। उनका जीवन चरित्र मानव जीवन का सर्वोच्च आदर्श प्रस्तुत करता है। यहाँ सीता जैसी पतिव्रता और धर्मपरायण स्त्री का जन्म हुआ। यहाँ श्री कृष्ण ने जन्म लिया, जिन्होंने बंसी बजाकर प्रेम का संदेश दिया और महाभारत के युद्ध में गीता का उपदेश देकर मनुष्य को उच्च कर्म की शिक्षा दी।
गौतम में जन्म लेकर जिसका सुयश बढ़ाया, जग को दया सिखाई, जग को दिया दिखाया, वह युद्ध भूमि मेरी, वह युद्ध बुद्ध भूमि मेरी, यह मातृभूमि मेरी, यह जन्मभूमि मेरी। बौद्ध धर्म के संस्थापक गौतम बुद्ध ने मानव को प्रेम और अहिंसा का पाठ पढ़ाया, सभी प्राणियों के प्रति दया भाव रखना सिखाया। उनके मन में, मन के दीपक से आज विश्व में के अनेक देश आलोकित हैं। बुद्ध ने लोगों को, लोगों का मोह, को मोह माया आदि विक्राओं से मुक्त होकर ज्ञान मार्ग पर चलने की राह दिखाई। कवि कहते हैं कि यह भारत भूमि मेरी जन्मभूमि है, जो शांति और अहिंसा की वाहक है तथा धर्म और न्याय की रक्षक है। अंतिम पंक्तियों में कवि फिर से अपनी मातृभूमि पर गौरवान्वित हुआ है। अब हम इस पंक्ति का संपूर्ण व्याख्या सुनते हैं। भारत भूमि की विशेषताओं का उल्लेख करते हुए कवि कहते हैं कि इसी धरा पर श्री राम ने जन्म लिया और उसी भूमि पर जनक नंदिनी सीता भी अवतर अवतीर्ण हुई। भाव यह है कि भारत भूमि अनेक महापुरुषों की भूमि है। यही वो भूमि है जहाँ श्री कृष्ण ने कुरुक्षेत्र के मैदान में अर्जुन को गीता का उपदेश देकर उसे युद्ध के लिए प्रवृत्त किया था। भारत के पवित्र भूमि पर ही गौतम बुद्ध का जन्म हुआ था, जिन्होंने अपने देश का का सुयश दूर दूर फैलाया। गौतम बुद्ध ने अहिंसा का संदेश दिया, दया का मार्ग दिखाया और ज्ञान का दीपक दिखाकर सभी को सही मार्ग दिखाया, जो भारत में ही नहीं, अन्य देशों में भी फैल गया। कवि कहते हैं कि भारत भूमि युद्ध भूमि के समान है। यह महात्मा बुद्ध की भूमि है। यह हमारी जन्मभूमि और मातृभूमि है। रघुपति श्री राम का जन्म रघुकुल में हुआ। इन्हें मर्यादा पुरुषोत्तम भी कहा जाता है। इन्होंने अनेक राक्षसों को राक्षसों का वध किया था। रावण जैसे अन्याय का अंत किया। जनक दुलारी सीता ने भी इसी धरती पर अपने पतिव्रत धर्म का पालन किया और अपने पति श्री राम के साथ वनवास गई।
भारत भूमि में ही श्री कृष्ण की मुरली गूंजती थी तथा उन्होंने कुरुक्षेत्र के युद्ध क्षेत्र में मोहग्रस्त अर्जुन को गीता का उपदेश देकर उसके मोह को दूर किया और तथा उसे युद्ध की ओर प्रवृत्त किया। गौतम बुद्ध का अवतरण भी इसी पुण्य भूमि पर हुआ था, जिन्होंने जीव मात्र पर दया और अहिंसा का पावन संदेश दिया था। ज्ञान का प्रकाश देश विदेश में फैलाता था, फैलाता, फैलाया था। सो बच्चों, ये पाठ यहीं पर समाप्त होती है। अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करें। साथ ही बेल आइकन भी दबाएं ताकि आने वाली हर एक वीडियो का अपडेट आपको मिल सके। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद और वीडियो को अंत तक देखने के लिए धन्यवाद।